Hi guys, welcome to my channel. तो चलिए आज हम बनाएँगे बारिश के मौसम में घर में गर्मा गर्म पेटीज़। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो कप मैदा। अब इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक और नमक डालने के बाद इसमें मैंने डाला है three table spoon oil. Oil डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन ऑप्शनल अगर आपको नहीं पसंद तो बिल्कुल ना डालें। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अजवाइन डाला है। अजवाइन डालने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो रेडी कर लेंगे। डो हमें एकदम सॉफ्ट नहीं रखना है, बिल्कुल जैसे हमारा समोसे वाला डो होता है बिल्कुल हमें वैसा ही रखना है। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो रेडी कर लिया है। अब इसको हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे लगभग पंद्रह मिनट के लिए। अब यहाँ पर हम फटाफट से इसका घोल बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है थ्री टीस्पून मैदा और फोर टीस्पून मैंने यहाँ पर लिया ऑयल। ऑयल डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके लेयर्स में लगाने के लिए इसका एक घोल रेडी कर लेंगे। तो घोल हमारा रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हम बनाएँगे स्टफिंग। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिए है बॉयल्ड आलू और मैंने यहाँ पर तीन बॉयल्ड आलू लिए हैं। इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। और मैंने यहाँ पर लिया एक पैन, उसमें डाला वन टेबल स्पून ऑयल। थोड़ा सा यहाँ पर हम डालेंगे जीरा, थोड़ा सा खड़ा धनिया और यहाँ पर मैंने डाला है तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे करी पत्ता। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से करी पत्ता डाले और मैंने डाला है थोड़ा सा इसमें हल्दी। हल्दी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब हमने आलू को जो यहाँ पर हमने आलू को मैश किया था, आलू को डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक, वन टी वन टी स्पून डालेंगे इसमें गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून आमचूर पाउडर और थोड़ी सी इसमें डालेंगे हम कस्तूरी मेथी। और मेथी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक पकाएँगे। तो गाइस स्टफिंग बन के हमारी रेडी हो गई है। लास्ट में हम डालेंगे इसे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और स्टफिंग हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए डो को देखते डो भी हमारा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे एक बार निकाल के अच्छे से गूंद लेते हैं। अब इसे मैंने यहाँ पर इस तरीके से रोल कर दिया और रोल करने के बाद इसे छोटे छोटे इक्वल पीसेस में कट कर लिया है। और यहाँ पर हम पेटीज़ के लिए लेयर्स बनाएँगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने पांच छोटी छोटी बॉल ली हैं। हम यहाँ पर पांच लेयर बनाएँगे। तो अब यहाँ पर हम एक एक करके सारी लेयर्स को बेल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट किया, उसके बाद हम यहाँ पर उसके बाद हम सारी लेयर्स को एक एक करके बेल लेंगे। तो यहाँ पर हम पांच लेयर बनाएंगे। आप छः लेयर या फिर कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं।
तो गाइज़ हमारी सारी लेयर्स जो है वो बन चुकी हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम एक लेयर को लेंगे और इसमें जो हमने घोल बनाया था तो उसमें हम मैदा और ऑयल का जो घोल बनाया था उसको सारी लेयर्स पे लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लेयर ली है, उस पर इस तरीके से पूरे घोल को अच्छे से लगा दिया है। इसके बाद हम एक के बाद एक सारी लेयर्स को रखते जाएँगे और उनके ऊपर घोल लगाते जाएँगे। तो यहाँ पर हमने सारी लेयर्स, पाँचों लेयर्स को रख दिया है। उसके बाद सारी लेयर्स में अच्छे से घोल लगा दी ताकि जब ये हमारी फ्राई हो तो बहुत ही अच्छे से लेयर्स निकले इसमें। अब यहाँ पर हम इसको अच्छे से सारी लेयर्स को बेल लेंगे। अब यहाँ पर मैं इसकी साइड्स को अलग कर दूँगी। तो मैंने यहाँ पर चारों तरफ की साइड्स को अलग कर दिया है और इससे हमारी चार पेटीज़ बन के रेडी होंगी। तो यहाँ पर हमारी चारों साइड्स अलग हो गई हैं और इससे हमारी चार पेटीज़ बनेगी। तो मैंने इसलिए इसको चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है। अब यहाँ पर हम आलू की स्टफिंग लेंगे जो हमने स्टफिंग बनाई थी और उसके बाद एक एक करके सारी पेटीज़ पे हम रख देंगे अच्छे से और इसको हल्का सा पानी लगा के इसको फोल्ड कर देंगे। तो गाइज़ हमारी पेटीज़ जो है बन के रेडी हो गई है। अब चलिए हम फटाफट से इसे फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने ली एक कढ़ाई, उसमें हम डाल देंगे ऑयल। ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा ही नहीं गर्म करना है, बिल्कुल हल्का सा गर्म करना है। तो गाइज़ हमारा ऑयल जो है वो हल्का सा गर्म हो गया। अब यहाँ पर हम पेटीज़ को डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी जो पेटीज़ है वो फ्राई हो गई है और लेयर्स भी बहुत ही अच्छे से खुल गई हैं। तो गाइज़ हमारी पेटीज़ जो है वो फ्राई होकर रेडी हो गई है। अब फटाफट से हम और पेटीज़ को फ्राई कर लेते हैं। तो गाइज़ हमारी पेटीज़ बन के रेडी हो गई है। चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पर हम टमाटो, यहाँ पर हम टमाटो सॉस के साथ इसे सर्व करते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी कितनी अच्छी पेटीज़ बनी है। तो बारिश के मौसम में घर में बनाए गर्मा गर्म पेटीज़। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें।